Hey guys welcome to success Dilip मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आप सभी ITI युवाओं के लिए एक बेहद ही अमेजिंग अपॉर्चुनिटी लेकर आ गया हूँ। सरकारी नौकरी की बहुत अच्छी खासी डिपार्टमेंट से वैकेंसी निकाली गई है। वैकेंसी रिलीज की गई है CMTIR की तरफ से, यानी कि सेंट्रल मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट है। ये आपका विनिर्माण इंस्टीट्यूट है, रिसर्च सेंटर है, जहाँ से सरकारी नौकरी की ज़बरदस्त वैकेंसीज आई है ITI वालों के लिए भी, Diploma वालों के लिए और डिग्री वालों के लिए। यहाँ पर बी बीटेक वालों के लिए बहुत अच्छी खासी रिक्रूटमेंट है। तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं ज़रूर अप्लाई करना, मस्त अपॉर्चुनिटी है। क्योंकि ये जो डिपार्टमेंट है, किस तरह के डिपार्टमेंट में आपको बताने वाला हूँ डिटेल में, तो आपको समझ आ जाएगी कि आपकी करियर को कितना अच्छा बूस्ट दे सकती है इसमें। चलिए डिटेल वाइज बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं नोटिफिकेशन की ओर। इससे पहले हम आगे बढ़ें, जितने भी ITI Diploma degree स्टूडेंट है, आप वीडियोस के नीचे कमेंट करके इतना बता दें आपका ब्रांच कौन सा है, ट्रेड कौन सा है और आप किस डिपार्टमेंट की जॉब पाना चाहते हैं मुझसे। ओके, और वीडियोस को लाइक ज़रूर कर दें अगर आपको पसंद आए तो। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो गाइज, ये है आपका official notification, sorry official website, official जो वेबसाइट है सेंट्रल मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट, यानी कि गवर्नमेंट की जितनी भी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो मैन्युफैक्चर की जाती है, चाहे वो बैंक का हो, चाहे वो आपका आईटी विभाग का हो, या फिर जितने भी आईटी सेक्टर की जो भी इंडिया में बेसिल्स हो गया, या फिर आपकी H A L, D R D O, ये सबसे रिलेटेड जो भी आईटी सेक्टर का डिवाइड करता है, ये ये डिवाइड करता है गाइस। यहाँ दोस्तों आपने बैंकिंग से रिलेटेड नाम सुना होगा, एसबीआई सब में जितना बैंकिंग, मोस्टली आपको बैंकिंग सेक्टर का इसमें जो टेक्नोलॉजी है ये जुड़ा हुआ है, इसी से रिलेटेड आपका काम होता है, क्योंकि इसकी मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पे की जाती है। तो मस्त डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट आपको अच्छा लगेगा, लगेगा आईटी सेक्टर में हम जॉब कर रहे हैं। ओके, तो यहीं पर ज़रूर अप्लाई करना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सो, ये है official notification central manufacturing technology institute, जो कि CMTI बोलते हैं। वैकेंसी आप सभी कैंडिडेट के लिए जो वैकेंसीज होने वाला है वो आपका वॉक इन इंटरव्यूज के थ्रू सिलेक्शंस होगा और संविदा के आधार पे आपका ये भर्ती होगा। संविदा आधार कितना होगा मैं सब कुछ बताऊंगा। सबसे पहले पोस्ट देखते हैं, सीनियर रिसर्च फेलो आज एस आर एफ बोलते हैं इसकी। सैलरी देखो बयालीस हज़ार पर मंथ है, अठारह से बत्तीस साल एज लिमिट है। इसमें बी बीटेक कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं विद गेट क्वालिफिकेशंस, या फिर एम ई एम टेक कर सका है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, बट यहाँ पे एक्सपीरियंस डिवाइड मांगी गई है। इसमें एक पोस्ट है, ज़्यादा नहीं है, और ये प्रीवियस का है तो इसको ज़्यादा मैं देखूंगा नहीं, क्योंकि पाँच अक्टूबर छः अक्टूबर निकल चुका है। अब मैं बारह अक्टूबर सीधे आता हूँ प्रोजेक्ट फेलो की। ये बत्तीस एज लिमिट है, पच्चीस हज़ार सैलरी मिलेगी। बी बीटेक इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग अप्लाई कर सकते हैं, बहुत अच्छी खासी जॉब है ये। और आपने इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटेशन में भी कर रखी है, जो कि पीसीबी डिजाइनिंग में आपका थोड़ी मोड़ी नॉलेज चाहिए एक्सपीरियंस के साथ, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। कितनी पोस्ट है यहाँ पे पोस्ट दिखाता है, नौ पोस्ट, दो पोस्ट, एक पोस्ट। इसकी इंटरव्यू डेट देखो बारह अक्टूबर को आपका इंटरव्यूज होगा। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट है प्रोजेक्ट फेलो की, यहाँ पर भी बी बीटेक मांगी गई है कंप्यूटर साइंस में, आप अप्लाई कर सकते हैं।
और रिलेवेंट फील्ड में एक्सपीरियंस, पच्चीस हज़ार सैलरी, तीन पोस्ट है। सत्रह अक्टूबर को इसकी जो है आपका इंटरव्यूज कंडक्ट होगी। फिर है प्रोजेक्ट फेलो की, प्रोजेक्ट फेलो में जितनी होगी बी बीटेक कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज होगी। मटेरियल मटेरियल साइंस के लिए वैकेंसी है, यहाँ पर आपकी तीन वैकेंसी है, ये उन्नीस अक्टूबर को आपकी जॉब लगेगी। प्रोजेक्ट फेलो की और वैकेंसीज है आपका, जिसमें ये मस्त है vacancy B BTech civil engineers के लिए, और ये छब्बीस अक्टूबर को इंटरव्यूज होगी। उसके बाद आपका है प्रोजेक्ट असिस्टेंट की, ध्यान से देखना Diploma कैंडिडेट प्रोजेक्ट असिस्टेंट की जितनी भी पोस्ट है ऑल कैंडिडेट Diploma वालों के लिए है और ITI स्टूडेंट के लिए है। Diploma की जो वैकेंसीज है यहाँ पर आप देख सकते हैं बीस हज़ार सैलरी मिलेगी, अठारह से तीस साल एज लिमिट है। फर्स्ट क्लास की Diploma मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले अप्लाई कर सकते हैं। एलाइड एरियाज होता है and allied area, allied area मतलब क्या है कि जो भी पार्टिसिपेट करने वाले हैं, जो एलाइड एरिया जो डिपार्टमेंट है उसी का एक एरिया होता है, वो एरिया वाले इसमें अप्लाई करते हैं। अब जिसमें ये एलाइड एरिया इसमें नहीं लिखा गया तो इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। Engineering, drafting, three D modelling, ये थोड़ी सी एक्सपीरियंस है इनकी जो है तेरह अक्टूबर को आपका जो है इंटरव्यूज कंडक्ट कराई जाएगी। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट है प्रोजेक्ट असिस्टेंट, इसमें टू बीस हज़ार सैलरी है। फर्स्ट क्लास के Diploma सिविल इंजीनियर्स वाले अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर भी थोड़ी मोड़ी एक्सपीरियंस चाहिए। कितने साल का चाहिए, क्या चाहिए, कितने महीने का ज़रूरी नहीं है, नॉलेज चाहिए। सिंपल सी भाषा में बोल रहा हूँ, आपको नॉलेज होनी चाहिए। एक्सपीरियंस यहाँ पे लिख दिया गया, नॉलेज चाहिए, आप अप्लाई कर सकते हैं। तेरह अक्टूबर की इसी डेट है इंटरव्यू की। अब आ जाते हैं ITI वालों के लिए वैकेंसीज के बारे में। प्रोजेक्ट असिस्टेंट की रिक्रूटमेंट है, अठारह हज़ार सैलरी मिलेगी, पच्चीस पोस्ट पर वैकेंसीज है। ITI के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेड आपका चलेगा मशीनिस्ट और टर्नर और मशीनिस्ट ग्राइंडर, याद रखना मशीनिस्ट ट्रेड, ट्रेन टर्नर और ग्राइंडर वाले अप्लाई कर सकते हैं। सीएनसी टर्निंग मशीन, ये सब चीज़ में एक्सपीरियंस मांगी गई है, बट नॉलेज होनी चाहिए क्योंकि यहाँ पे कुछ भी ईयर मेंशन नहीं है, ना ही मंथ मेंशन है। दो पोस्ट है, इसकी इंटरव्यू 10 अक्टूबर को होगा इस, तो आपके पास एक दिन का टाइम है, अगर आप एलिजिबल होते हैं तो ज़रूर पार्टिसिपेट करें। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट फिर से निकाली गई है ITI स्टूडेंट के लिए, अठारह हज़ार सैलरी मिलेगी। इसमें फिटर वालों के लिए वैकेंसीज है, पाँच पोस्ट पर फिटर की वैकेंसीज है, ये भी दस अक्टूबर को इंटरव्यू होगी। फिर आपका ITI के स्टूडेंट वैकेंसी सैलरी अठारह हज़ार, ये अठारह हज़ार नॉर्मल है, T A D H R A लगा के लगाओ तो लगभग लगभग पच्चीस हज़ार तक सैलरी पहुँच जाएगी। पच्चीस, अठारह से पच्चीस एज लिमिट है। ITI इलेक्ट्रिशियन ट्रेड वाले अप्लाई कर सकते हैं, ध्यान रखना इलेक्ट्रिशियन ट्रेड है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग यानी कि इलेक्ट्रिशियन ट्रेड एलिजिबल होंगे। वर्किंग एक्सपीरियंस है इंस्टॉलेशन, यानी कि इलेक्ट्रिकल का इंस्टॉलेशन आपको आता है, आप सभी अप्लाई कर सकते हैं। वहाँ पे प्रूफ नहीं मांगेगा दो महीना तीन महीना का, ओके। दो पोस्ट पर है, ये दस अक्टूबर को आपकी इंटरव्यू होगी।
नेक्स्ट वैकेंसी रिलीज की गई है डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए बीस हज़ार सैलरी है, इसमें ग्रेजुएट की डिग्री चाहिए और टेली वेली कंप्यूटर साइंस ये सब नॉलेज होनी चाहिए। आठ पोस्ट पर है, इसके इंटरव्यू उन्नीस अक्टूबर को कंडक्ट कराई जाएगी। गाइस आपने जितने भी इंटरव्यू डेट देखी है, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ही आपको, क्योंकि ये वैकेंसी ओनली इंटरव्यूज़ के माध्यम से ही सिलेक्शन होगा। सैलरीज यहाँ पर फिर से दिया गया है जो कि मैं बता रहा हूँ। प्रोजेक्ट फेलो में जैसे बी बीटेक वालों के लिए तो तीस से बत्तीस हज़ार सैलरी मिलेगी और प्रोजेक्ट फेलो वन में जो आपका था वो पच्चीस हज़ार से लेकर अट्ठाईस हज़ार सैलरी मिलेगी इसमें। इसमें जो भी कैंडिडेट हैं ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और इसकी जो क्लोजिंग पर्पस इंक्लूडिंग जो एज है तीस नवंबर 2023 तक एज आपकी काउंट की जाएगी। जो एज 18 से 25 कहीं 30 कहीं इस तरह रखा गया है 28 साल, तो उसी के माध्यम से आप अप्लाई करें। रिलैक्सेशन एज का सभी कैंडिडेट को मिलेगी, चाहे आप एस टी एस सी हो, ओ बी सी हो, एस टी एस सी वालों को पाँच साल की और ओ बी सी वालों को तीन साल की छूट मिलती है। इसमें कितनी छुट्टी मिलेगी, टी ए डी ए मिलेगा कि नहीं मिलेगा, सब कुछ बताया जा रहा है कि टी ए डी ए इसमें नहीं मिलेगा। ओके, यानी कि टी ए डी आपको पता है ये सब चीज़ें नहीं मिलेगी। छुट्टी जो होगा वो आपको मिलेगा, बट नकदीकरण की अनुमति नहीं है, यानी कि जो छुट्टी आप लोगे उसका पैसा आपको नहीं मिलेगा, बट छुट्टी मिलेगा। ओके, पद के लिए क्या अनुयोग योग्यता होगा, तीस सितंबर तक कंप्लीट किया जाता है आवेदन करने के लिए जो योग्यता होती है, यानी कि आपकी क्वालिफिकेशंस और एज। इस पोस्ट के लिए एक ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, एक ही पोस्ट के लिए। अब जाना कहाँ है ध्यान रखो, इंटरव्यू जो माध्य जो वेन्यू रखा गया है, interested candidate register the name along the application in the format duly filled between नौ बजे से लेकर साढ़े नौ बजे के बीच में जो आपको C M T I Tumkur road है बेंगलुरु में, यहाँ पे आपको पहुँचना है। बहुत बड़ा प्लांट है टुमकुर रोड, जैसे ही पहुँचिएगा आप यहाँ पे विजिट कर सकते हैं और जो डेट दिया गया है उसी दिन में विजिट करनी है। फॉर्म लेके फॉर्मेट लेके जाना होगा, फॉर्मेट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है अगर आप जा सकते हैं तो बेशक जा सकते हैं, इंडिया के किसी भी स्टेट से पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ओके गाइस, तो ये रही डिटेल्स। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ही जाएं। मेरी तरफ से किसी को ये नहीं कि झारखंड से चल के यार दो दिन बेंगलोर में जाओ, बाद में देखोगे कि आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। तो जो जा सकता है वही अफोर्ड करें और वही जाएँ। होपफुली यही बतानी थी। वीडियोस कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, यूजफुल लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।